देखिए, कुंडली में नौ ग्रह होते हैं, सभी ग्रहों का अपना प्रभाव होता है, लेकिन मंगल ग्रह को बेहद ही प्रभावशाली और पराक्रम का प्रतीक माना जाता है। मंगल ग्रह यदि आपकी कुंडली में बलवान है तो ये व्यक्ति को अर्श से फर्श से अर्श तक का सफर तय करा देता है, लेकिन बलवान नहीं है और दूषित है तो ये व्यक्ति के जीवन में कई कठिनाइयां भी डाल देता है। मंगल ग्रह की बात की जाए तो मंगल ग्रह कई चीज़ों का कारक होता है। अगर मंगल बलवान हो बलवान हो तो वो जातक को एक सर्वश्रेष्ठ सर्जन भी बना सकता है, डॉक्टर भी बना सकता है। ये मंगल ग्रह ही है जो जातक को, व्यक्ति को ज़मीन जायदाद दिलवाता है, प्रॉपर्टी दिलवाता है। मंगल ग्रह बलवान हो तो व्यक्ति आर्मी में एक बड़े पद पर पहुंच सकता है, I P S जैसे पदों को अपने पराक्रम से हासिल कर सकता है, सेना में जा सकता है, हवाई जहाज का पायलट बन सकता है। तो हर तरीके से मंगल आपके जीवन में एक अहम भूमिका निभाता है। लेकिन कई बार कुंडली में मंगल नीच का होता है तो अपने प्रभाव नहीं दिखा पाता है, मंगल के विपरीत प्रभाव भी सामने आते हैं। ऐसे में जातक को कुछ उपाय करने चाहिए। अगर वो इन उपायों को अच्छे से करता है, मंगलवार के इन उपायों को वो अपने जीवन में साध लेता है, तो फिर मंगल उनका प्रभावशाली हो जाता है, पराक्रम मंगल उनका बढ़ा देता है। मंगल रक्त का कारक होता है। ऐसे में कई रोग होते हैं जो मंगल की स्थिति ठीक नहीं रहती है, मंगल कमजोर होता है तो शरीर में उत्पन्न कर देते हैं। ऐसे रोगों से बचने के लिए स्त्री और पुरुषों के लिए ये उपाय है जो मैं आपको बता रहा हूँ। ये उपाय आपको पांच मंगलवार लगातार करना है। इसमें आपको प्रत्येक मंगलवार गरीब या बेसहारा या अपाहिज व्यक्ति को कोई भी आपको मिले उसे लाल वस्तुएं दान करना है। लाल कपड़ा हो, लाल खाने की कोई चीजें हो, लाल दाल हो, इस तरह पांच आपको लाल वस्तुएं इकट्ठा करना है और पांच मंगलवार तक उसे दान करना है। पांच मंगलवार होते ही आपको फिर इसमें फायदा दिखने लगेगा। आप अगर रोगी हैं, रक्त संबंधी आपको रोग है, आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या रहती है, लो ब्लड प्रेशर की समस्या रहती है या रक्त से संबंधित कोई भी रोग हो, इस उपाय के करने के बाद आपके रोग सीधे सीधे खत्म होने लगेंगे। ऐसे जातक जो भूमि के विवाद में फंसे हुए हैं, जिन्हें संपत्ति के लिए लड़ाइयाँ लड़नी पड़ रही हैं, क्योंकि मंगल भूमि से भी संबंधित है, तो कई बार अगर आपका मंगल दूषित है, आपका मंगल मजबूत स्थिति में नहीं है, तो आप संपत्ति भूमि संबंधी संपत्ति जो रहती है उसके विवादों में उलझ जाते हैं, अदालत में मामले चले जाते हैं। तो ऐसे मामलों में आपको सफलता हासिल करनी है तो इसके लिए भी आपको मंगल के उपाय करने होते हैं। ऐसे जातक क्या कर सकते हैं, आपको बता दें कि ऐसे जातक प्रत्येक मंगलवार बजरंग बाण का पाठ शुरू कर सकते हैं। साथ ही पाठ करते वक्त आपको लाल कपड़े धारण करने होंगे। पूरी निष्ठा के साथ आप बजरंगबली की उपासना कीजिए और मंगलवार के दिन ही पाठ के साथ आप उनसे विनती कीजिए कि प्रभु मुझे इस संपत्ति विवाद में सफलता दिलाएं। जैसे ही आपके ग्यारह मंगलवार पूरे होंगे, आपको अदालती संबंधी जो भी संपत्ति के विवाद है वहां आपको निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी। मंगल आपको परीक्षाओं में भी सफलता दिलवाता है। यू पी एस सी में अगर हम I P S की बात करें, सेना में मेजर कर्नल जैसे पदों की बात करें, अगर हम आ, बात करें पायलट बनने की बात करें, तो ऐसे तमाम पद जो हैं जो बहादुरी से संबंधित होते हैं, जो पराक्रम से संबंधित होते हैं, मंगल यहां आपको सफलता दिलाता है। लेकिन अगर आपका मंगल मजबूत स्थिति में नहीं है, कुंडली में मंगल ऐसे ग्रहों के साथ बैठा हुआ है जहां वो अपना पराक्रम नहीं दिखा पा रहा है, तो ऐसी परीक्षाओं में आपको कहीं ना कहीं बाधाएं देखने के लिए मिलती है। ऐसे में आपको क्या करना चाहिए मैं आपको बता देता हूं। आपको हर मंगलवार हनुमान चालीसा का पाठ दिन में दो बार करना है। आप एक बार सुबह कर सकते हैं, एक बार शाम को कर सकते हैं। आपको कम से कम ग्यारह मंगलवार इसे लगातार करना है। जैसे ही आपके ग्यारह मंगलवार पूरे होंगे, आपको अपनी परीक्षाओं में परिणाम आते हुए भी नजर आने लगेंगे। तो आप जल्द से जल्द ये शुरू कर दीजिए। मंगल कुंडली में सेनापति की भूमिका निभाता है। मंगल बहादुरी और वीरता का कारक होता है, लेकिन कई बार मंगल की स्थिति ठीक ना होने पर जातक को मंगल अत्यंत क्रोधी भी बना देता है। ऐसे जातकों को बार बार क्रोध आ जाता है। यदि कुंडली में मंगल द्वितीय भाव में बैठा है तो उसकी वाणी क्रोधित हो जाती है। ऐसे जातक बात बात में अपनी बातों से लोगों को आक्रोशित कर देते हैं और अपनी बातों का आपा खो देते हैं। ऐसे जातकों को मंगलवार के दिन एक उपाय किया जाए तो उनका क्रोध शांत हो जाता है। ऐसे जातक क्या करें, जब भी उन्हें क्रोध आ रहा है तो उनके परिवार के सदस्य या उनसे संबंधित कोई भी लोग मंगलवार के दिन जलते हुए अंगारों में ठंडा दूध डाल दें। जब आप इस प्रक्रिया को करेंगे तो जातक का क्रोध लगातार कम होने लगेगा। कम से कम आप पांच मंगलवार इस प्रक्रिया को लगातार करें। इसके बाद आप देखेंगे कि जातक का स्वभाव पूरी तरह से बदल रहा है और जैसे जैसे जलते हुए अंगारों में दूध डालेंगे और अंगारे ठंडे होते जाएंगे, ऐसे ही व्यक्ति का क्रोध भी ठंडा होते जाएगा और उसके स्वभाव में पूरी तरह परिवर्तन आएगा। मंगल वैसे तो अलग अलग प्रभाव देता है, लेकिन दाम्पत्य जीवन में भी मंगल की अपनी ही एक भूमिका रहती है। कुंडली के अगर एक, चार, आठ और बारह इन स्थान पर मंगल बैठा रहता है तो वो मंगल दोष का कारक भी बनता है। ऐसे में कई बार व्यक्ति के जीवन में असाधारण विपत्तियां भी देखने के लिए मिलती हैं। स्त्री पुरुष के विवाह में देरी होती है, विवाह हो जाता है तो विवाह के बाद परिवार में क्लेश, आपस के संबंधों में मधुरता नहीं रहती है। ऐसे में जातक पूरी तरह से परेशान हो जाते हैं। लेकिन अगर वे मंगल के उपाय करें तो उन्हें इन बाधाओं से, इन परेशानियों से राहत मिलती है और पूर्णतः निजात भी मिलता है। ऐसे स्त्री पुरुष क्या कर सकते हैं जिनके सामने ऐसी समस्याएं आ रही हैं? वे मंगलवार को भगवान गणेश की पूजा करें। भगवान वो गणेश जो केसरिया कपड़े पहने रहते हैं, ऐसे गणेश जी के पास जाएं, ऐसे गणेश मंदिर में जाएं जहां स्थापित भगवान गणेश की मूर्ति को केसरिया कपड़े पहनाए गए हों। उन गणेश जी को आप पांच लाल फूल अर्पित करें, पूरी श्रद्धा भाव के साथ उनकी पूजा करें और इस प्रक्रिया को आप सात मंगलवार करें। जैसे ही सात मंगलवार होंगे आपको निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी और आपकी जो भी मनोकामनाएं हैं भगवान श्री गणेश की कृपा से पूर्ण होगी।